हेलो दोस्तों, Rana Classes में आपका स्वागत है। तो आज की लेटेस्ट अपडेट है जो कि मैं बताऊँगा, तो इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें, पसंद आने पर लाइक, नए लोग सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देख सकते हैं बिहार में दरोगा का बहाली का रास्ता है जो कि साफ हो गया। पटना हाईकोर्ट ने योगदान को लेकर है जो कि स्पष्ट निर्देश है जो कि दिया है। पटना हाई कोर्ट ने राज्य में 2446 दरोगा की बहाली का रास्ता साफ कर दिया है। मंगलवार को कोर्ट ने नियुक्ति पर लगी रोक हटा दी है। न्यायाधीश पीबी बजंत्री ने जो कि सुधीर कुमार गुप्ता एवं अन्य की याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए उक्त आदेश दिया है। एकल पीठ अपने फैसले में स्पष्ट किया कि सफल अभ्यर्थियों को योगदान लिया जा सकता है। पिछले साल दिसंबर में पटना हाईकोर्ट ने राज्य में चौबीस सौ छियालीस दरोगा की बहाली पर रोक लगा दी थी। और इसमें मामला क्या था, मालूम हो कि कोर्ट ने मामले की पिछली सुनवाई चौबीस सौ छियालीस दरोगा की बहाली पर रोक लगा दी थी। एकल पीठ ने मामले की सुनवाई करते हुए राज्य सरकार और बिहार सरकार राज्य सब ऑर्डिनेट पुलिस सर्विस जवाब तलब किया था। सुनवाई में पटना हाई कोर्ट को बताया गया कि दो सौ अड़सठ ऐसे उम्मीदवार हैं जो प्रारंभिक मुख्य व शारीरिक परीक्षा में सफल घोषित हुए हैं, बाद में उन्हें सफल उम्मीदवारों की सूची से बाहर कर दिया गया। अधिवक्ता दीनू कुमार ने कोर्ट को बताया कि 1 अगस्त 2021 को प्रकाशित मेरिट लिस्ट में इन दो सौ अड़सठ उम्मीदवारों का नाम था। उस समय कट ऑफ पचहत्तर दशमलव आठ रहा। उसके बाद जो सूची जारी उसमें कट ऑफ जो कि पचहत्तर था, लेकिन इन दो सौ अड़सठ उम्मीदवारों के नाम सफल अभ्यर्थियों की सूची में नहीं थे, जबकि इन उम्मीदवारों के पचहत्तर दशमलव कट ऑफ मार्क सफल उम्मीदवारों में शामिल, लेकिन जब कट ऑफ मार्क पचहत्तर हो गया तो इन्हें सफल अभ्यर्थियों में शामिल नहीं किया गया। इसके साथ में कोर्ट ने मामले को निष्पादित कर दिया गया। दिसंबर में पटना हाई कोर्ट के द्वारा रोक लगाने के जो फैसले का जो कि रोक लगाने के बाद दरोगा अभ्यर्थी इंतजार कर रहे थे। अब अदालत में इन्हें बड़ी राहत देते हुए बहाली का रास्ता जो कि साफ कर दिया है। अब इससे फायदा क्या होगा, ये जो होगी, एक तो इनकी ज्वाइनिंग तो होगी, दूसरा BSSC inter level वाले जो हैं वो, क्योंकि बहुत सारे जो छात्र, क्योंकि कोर्ट पर रोक लगी तो बहुत सारे छात्र जो कि BSSC inter level में काउंसलिंग कराए होंगे। अब क्या होगा, ठीक है काउंसलिंग तो उनकी हो गई, लेकिन सीटें जो कि खाली रह जाएगी, सीटें खाली रहेगी तो निश्चित रूप से जो कि आपको इसमें सेकेंड काउंसलिंग लिस्ट है जो कि आने की, हालाँकि इनका मेरिट में रिजल्ट है जो कि रहेगा, क्योंकि इन्होंने काउंसलिंग अगर कराया होगा तो इनकी रहेगी। लेकिन अगर सीटें है जो कि खाली रह जाती है, इनको दोबारा नहीं मौका, अगर एक और मौका तो नहीं दिया जाएगा, काउंसलिंग हो गई है तो अगर ये नहीं आते तो हो सकता है कि आपकी जब भी दूसरी हो तो हो सकता है कि आपको दूसरी लिस्ट है जो कि सेकंड काउंसलिंग लिस्ट है जो कि आने आ सकती है और संख्या ज़्यादा हो सकती है अगर आएगी भी तो। दूसरा है कि ये जो प्री एग्ज़ाम हुआ है, क्योंकि इनकी जल्द से जल्द जितनी ट्रेनिंग होगी उतनी ज़्यादा है जो कि आपके जो Bihar Daroga बाईस सौ तेरह पद है, प्रक्रिया तीव्र होने की संभव, क्योंकि जितना डिले होगा ट्रेनिंग डिले होगी, आपकी फाइनली जो ज्वाइनिंग होगी वो काफ़ी डिले होगी। इसीलिए अगर ये जनवरी में भी शुरू हो जाती है ट्रेनिंग या फरवरी में भी इनकी शुरू हो जाती है, क्योंकि इनका ट्रेनिंग है जो कि साल भर लगभग चलेगा, जो भी इनकी डेट्स हैं। और ये प्रक्रिया पूरी तभी है जो कि आपकी फाइनली ज्वाइनिंग, भले ही पीटी प्री का रिजल्ट दे दिया जाए या मेंस, तो कहीं ना कहीं है जो कि बीच में रुकती। लेकिन ये जितना ये अच्छी खबर है, नए जो तैयारी कर रहे हैं बिहार जो दरोगा का, उनके लिए भी अच्छी खबर है। तो ये जो है, और BSSC inter level वालों के लिए जो Second list का खासकर इंतजार कर रहे हैं, उनके लिए भी अच्छी खबर है ये। उसके बाद आते हैं आ, कुछ बहुत सारे जगह है जो कि आप देखे होंगे कि एक नोटिस दिखाया जा रहा है कि ये जो है आपको लिखा हुआ था, ये इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ कुछ पुराने विज्ञापनों को दिखाकर, लेकिन ये चिट्ठी है जो कि आप देख सकते हैं पंद्रह हज़ार चार सौ चालीस, ये पाँच बारह दो हज़ार सत्रह, ये एनसीएल के बारे में ही। ये लीटर कब निकला है? पाँच बारह दो हज़ार सत्रह। तो बहुत सारे लोग क्या कर रहे हैं कि नए नए विज्ञापन दिखा रहे हैं, जैसे जो सत्रह में या अठारह में, अठारह के बाद निकली हो, उन्नीस में, क्योंकि ये पाँच बारह दो हज़ार सत्रह की है, तो उसके विज्ञापन में दिखा रहे हैं कि ये लिखा हुआ है कि ये जो आपको दिया हुआ ये इस समय कहा गया था। कब कहा गया था? तो पाँच बारह दो हज़ार सत्रह में कहा गया था। तो निर्देशानुसार कहना है कि जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, आवास प्रमाण पत्र एवं क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के संबंध में विभागीय परिपत्र संख्या छह सौ तिहत्तर दिनांक आठ तीन ग्यारह द्वारा विस्तृत दिशा निर्देश जारी किए जा चुके थे। और विवेचित परिपत्र संख्या छह सौ तिहत्तर आठ तीन ग्यारह की कंडिका आठ में प्रावधान है कि क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र बार बार निर्गत नहीं किए जाएंगे। पूर्व निर्गत प्रमाण पत्र स्थिति में क्रीमी लेयर नहीं, लेयर अगर नहीं है तो स्वयं शपथ पत्र है जो कि आवेदन तो मान्य होगा। विदित हो कि भारत सरकार है जो कि ये जो 2013 का जो दिखाया जाता परिपत्र संख्या ये सब है, उनको जो प्रचारित किया जाता है। भारत सरकार में सामान्य प्रशासन पर तेरह द्वारा लिया गया था, इससे संबंधित संशोधित शपथ पत्र है जो कि सोलह हज़ार चार सौ पंद्रह दस दो हज़ार तेरह द्वारा परिचारित किया गया है। भारत सरकार कार्मिक लोक सेवक और ये सब है जो कि ये छः लाख से आठ लाख और जिसे राज्य में लागू करने के लिए निर्णय है जो कि तेरह दस दो हज़ार सत्रह में लिया गया है। इस प्रकार परिपत्र संख्या जो कि सोलह हज़ार चार सौ सत्तर पंद्रह दस दो हज़ार तेरह के साथ आठ लाख की प्रविष्टि हो गया है। इसीलिए जो संशोधित प्रस्तुत किया जाना वैध मानते हुए इसे स्वीकार करने की कृपा की जाए। तो ये आप देख रहे हैं जो तुलना किया जा रहा है कि BSSC inter level में जो कि भी यही लिखा हुआ, लेकिन ये आपके मूल विज्ञापन में नहीं था। ये अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर ये ऐसी फॉर्म की कोई चर्चा नहीं थी। बहुत सारे लोग कह रहे हैं ये कब आया, और ये सीजीएल टू में भी लिखा हुआ था, लेकिन उनके मूल विज्ञापन में नहीं था 2014 के, ये काउंसलिंग में लिखी हुई थी। इसी तरह ये बात कब आई कि काउंसलिंग में आई कि ये जो कि इसके स्थान पर ये भरेंगे, काउंसलिंग के जो ये दिया हुआ था उसमें प्रपत्र में भरेंगे। तो ये मूल विज्ञापन में जब नहीं था, हाँ उसके बाद जब बहाली आई BSSC, उसके मूल विज्ञापन में रह गया, जैसे खानभू तत्व हो गए या अन्य बहाली आई, उसमें स्पष्ट रूप से लिखा गया। तो ये वैलिड नहीं है क्योंकि उस समय का है और उसके बाद लागू हुआ, तो जब मूल विज्ञापन में नहीं है तो ये मान्य, ये ठीक है, ये प्रक्रिया चल रही है, लेकिन ये माना जाएगा।
और एक जो अंदर से खबर आ रही है वो न्यू एनसीएल को लेकर ये है कि पूरी माहौल है जो कि बन गई है कि आपको लेना है, बस ये कोर्ट का सिर्फ इंतज़ार किया जा रहा है कि न्यू एनसीएल को वो खुद दे दे या, लेकिन कहीं ना कहीं BSSC या अन्य जगहों से भी खबर आ रही है कि ये आपको मानने के कगार पर है और बस एक फॉर्मेलिटी बची हुई है, ये मानना ही है। जब ये आपको जाति और ये मान ही लिया है और ऐसी चर्चाएँ भी है कि मानने के लिए ही सब तैयार हैं, तो निश्चित रूप से अब जो कि सारे पक्ष और निगेटिविटी बातों को है जो कि अभी भी ध्यान मत दे। दो पक्ष चल रहा है कि न्यू एनसीएल नहीं लिया, जब न्यू एनसीएल हर हर परीक्षाओं में लिया जा रहा है उसके बाद भी लिया जा रहा है, तो फिर इस वैकेंसी में क्यों नहीं, जबकि उसमें ये स्पष्ट लिखा हुआ था कि देना, जिस तरह से बहुत सारे लोग दिखा रहे थे कि मुझे भी आया था व्हाट्सएप पर कि इसमें लिखा हुआ है कि विज्ञापन में, तो ये BSSC inter level में नहीं लिखा हुआ था, ये जो 2017 के बाद की जो वैकेंसियाँ थी उसमें लिखा हुआ था कि आपको ये चीज़ की ये फॉर्म भरना है, एक साल पुराना होना तब फॉर्म भरना है। तो यही चीज़ आप लोगों को समझ निगेटिविटी में ना रहें और पॉजिटिव सोचें। जिन्होंने जो भी दिया हो, बहुत सारे लोग टेंशन है कि मैंने तो भारत सरकार का दी, तो भारत सरकार बिहार से बाहर थोड़ी है, भारत के अंदर ही है बिहार, ठीक है वो प्रक्रिया है और क्योंकि सात साल पुराना तो सब मान्य होगा। आप लोग जिस तरह देखें कि आप लोग जाति और वाला मान्य होंगे 2014, बहुत सारे लोग ये नहीं समझ रहे हैं कि 2014 के पहले दे दिया हूँ तो क्या मेरा मान्य नहीं होगा, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन भी आ रहे हैं। तो ये ये आप लोग कंफ्यूज नहीं हो, ये न्यू इसलिए मान्य देने की चर्चा हो क्योंकि इसमें पोस्ट नोटिस में लिखा हुआ तो इतना तक मान्य, इसीलिए आपके 2014 के हों 2013 के वो दोनों मान्य, मतलब अगर मान्य होगी तो न्यू हो या पुरानी हो ये सारे मान्य होगी। इसमें ये टेंशन नहीं लेना न्यू वाले मान्य दिया जाएगा इसका मतलब 2014 वाले पहले का नहीं मान्य होगा, नहीं नहीं ऐसी नहीं है, ये दोनों ओल्ड हो न्यू हो सारे मान्य होंगे। और जो चेंज हुए हैं, कैटेगरी चेंज हुए हैं, उनका भी है जो कि उनका भी उपाय है जो कि किया जाएगा, लेकिन अगर नहीं होगा तो वो जनरल में माने जाएंगे। तो हर संभव है जो कि प्रयास रहेगा कि आपके जो कि क्योंकि पहले भी ऐसे हुए, ये पहली बार बहुत सारे लोग कैटेगरी चेंज को एक हवा बनाए हुए हैं कि जिनका कैटेगरी गलत भरा गया, ये पहली बार ऐसा नहीं है। B S S C C G L two में हुआ, हाँ उसके उदाहरण उस समय क्या हुआ था ये अभी तक मुझे भी नहीं मिले हैं कोई कैंडिडेट कि मैं आपको स्पष्ट रूप से बता सकूं, लेकिन अगर मिलते हैं तो मैं आपको स्पष्ट रूप से, क्योंकि कैटेगरी चेंज इनकी जो है 2018 में बहाली हुई है और 2015 या 16 में ही आपकी चिट्ठी आ गई थी कैटेगरी किस लोगों को चेंज हुआ या कि बहुत सारे लोगों ने कैटेगरी बदल, तो अभी तक तो मैंने किसी का नहीं सुना कि किसी का जो कि बहाली जो कि रद्द हुई है। इसीलिए आप लोग बिल्कुल निगेटिव में ना रहे, सब पॉजिटिविटी में रहे तो ये आपके हित में रहेगा और सभी आपके पक्ष में जा रही है। जो लोग निगेटिव फैला रहे हैं वो बस अपना समय काट रहे हैं क्योंकि उनको मौका है अभी तक, क्योंकि मेरिट रिजल्ट है जो कि सात तारीख के, के पहले कुछ नहीं पता चलेगा आपको, सात जनवरी के बाद ही पता चलेगा कि आपकी रैंक लिस्ट कब जारी होगी, ये मानकर चला जाए ग्यारह के बाद ही।
अगर पूरी स्थिति, क्योंकि तैयारी चल रही है अभी, लेकिन कोई भी क्लियरेशन नहीं है अभी, क्योंकि जाँच डॉक्यूमेंट्स की जाँच चल रही है अभी, और इसीलिए अभी कुछ कहना उचित नहीं कि कब रिजल्ट, लेकिन रिजल्ट है जो कि आपको जनवरी में आ सकती है, मध्य में आ सकती है।